हेलो एवरीवन, नमस्ते and welcome back to my channel. तो आज मैं आप सबके साथ शेयर करने जा रही हूँ chicken breast का recipe जो है क्रिस्पी chicken breast. तो चलिए इसको बनाने के लिए स्टार्ट करते हैं। और इसके लिए मैंने इधर chicken breast लिया है और इस बाउल में मैंने 2 एग लिया है, cinnamon and salt and pepper add किया है। इधर मैंने Wheat flour आटा लिया है, उसमें मैंने क्यूमिन सीड्स एंड सॉल्ट डाला है। और उधर मैंने Bread crumbs लिया है। अगर आपके पास Bread crumbs नहीं है तो आप लोग ओट्स का यूज़ कर सकते हो, लेकिन बहुत अच्छा टेस्ट Bread crumbs से आता है। और इधर मैंने ऑयल को हीट अप होने के लिए रखा है। तो चलिए chicken breast को मिक्स करते हैं। ये रेसिपी बहुत ही ज़्यादा सिंपल है, आप लोग देख सकते हो। सिर्फ एक बार कोटिंग करना है, डबल कोटिंग की ज़रूरत नहीं है। अभी पहले मैंने एग मिक्सचर में इसको कोट किया, अभी आटे के फ्लावर में ऐसे कोट करेंगे। अच्छे से आटे के फ्लावर में आप लोग मिक्स कर दीजिएगा और फाइनली Bread crumbs में कोट कर लेंगे। ये बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी होता है और अंदर से बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट जूसी होता है, because chicken breast use किया है इसीलिए। और कुक बहुत जल्दी हो जाता है, अराउंड 10 to 12 minutes में अच्छे से कुक हो जाता है, परफेक्टली वेल डन हो जाता है। आप लोग देख सकते हो कैसे कर रहे हैं। आप लोगों को मेरा किचन का बैकग्राउंड थोड़ा चेंज लग रहा होगा। एक्चुअली अभी हम लोग अपनी दोस्त के रूम पे हैं, तो उधर ही हम लोग कुकिंग कर रहे हैं। तो चलिए सारे चिकन को हम लोग रेडी कर लेते हैं फ्राइंग के लिए। ये रेसिपी परफेक्ट है स्टार्टर्स के लिए। अगर कोई गेस्ट आ रहा है तो आप लोग स्टार्टर्स बनाना चाहते हो और वो भी जल्दी जल्दी में, ज़्यादा Ingredients नहीं है या यूज़ नहीं करना चाहते हो, तो ऐसा वाला रेसिपी फ्राई आप लोग बना सकते हो। हालांकि बहुत कम Ingredients यूज़ किए हैं, सिर्फ सॉल्ट एंड Pepper, लेकिन टेस्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है। एकदम लगता है कि रेस्टोरेंट में आप लोगों ने कोई crispy fried chicken मंगवाया है, सेम रेस्टोरेंट की तरह टेस्ट आता है। एक बार आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा घर में। अभी चलिए फ्राइंग की तरफ चलते हैं। तो इधर मैंने एक चिकन ऑलरेडी डाल दिया फ्राइंग के लिए, दूसरा डाल देंगे अभी। दोनों तरफ 5 मिनट्स कुक करेंगे या फिर 6 मिनट, डिपेंड करते हैं आप लोगों का कुकिंग टेम्परेचर के हिसाब से। मुझे टोटल 12 मिनट लगी ये कुक करने में। बच्चों को रेसिपी बहुत अच्छा लगता है because बहुत ज़्यादा क्रिस्पी है। तो कभी उन लोग फरमाइश करें तो घर में crispy fried chicken खाने का, तो आप लोग घर में बना के उनको खिला सकते हो, तो रेस्टोरेंट जाने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगा।
अच्छे से पलट के दोनों तरफ फ्राई कर लीजिएगा। 12 मिनट में परफेक्टली कुक हो जाएगा because chicken breast है वो ऑलरेडी chicken breast बहुत जल्दी पक जाता है because उसमें बोन्स नहीं होता। आप लोग देख सकते हो कलर कितना अच्छा है। हम लोगों ने इस रेसिपीज फ्राइंग के लिए मैदा का यूज़ नहीं किया है, Wheat flour का यूज़ किया है। आप लोग ट्राई करिएगा एक दिन, बहुत अच्छा लगता है। ये ऑलमोस्ट होने वाला है, अभी तक हुआ नहीं लेकिन। और इधर मैंने ओकरा लिया है, इसमें मैंने सिर्फ 1 pinch of sugar, salt and pepper के साथ पानी में बॉईल करके रखा था और थोड़ा सा ऑयल डाला था। सिर्फ 10 मिनट के लिए मैं इसको बॉईल किया था और सेपरेट रख दिया। और चिकन की तरफ आते हैं, अभी ये ऑलमोस्ट होने वाला है। बस अभी चिकन परफेक्टली कुक है, अब इसको सर्व कर लेंगे ओकरा के साथ। उससे पहले हम लोग एक सॉस बनाएंगे जो परफेक्टली जाएगा ओकरा के साथ और चिकन के साथ। बहुत परफेक्ट सॉस बनता है ये। तो इसके लिए मैंने एक पैन में ऑयल लिया था, एक अनियन डाला chop, 2-3 cloves of garlic and थोड़ा सा जिंजर डाला और इसको अच्छे से फ्राई कर लेंगे। बस अनियन ब्राउन होने तक इसको फ्राई करना है। थोड़ा सा सॉल्ट डाला, सॉल्ट बहुत कम डालिएगा because हम लोग सोया सॉस का यूज़ करेंगे। सोया सॉस में ऑलरेडी बहुत सॉल्ट रहता है तो इसीलिए सॉल्ट थोड़ा कम डालिएगा। इसको अच्छे से फ्राई कर लीजिए जब तक अनियन ब्राउन ना हो जाता। ये सॉस बहुत ही ज़्यादा यमी लगता है अगर आप लोग ऐसे फ्राइज, चिकन फ्राइज के साथ और कोई भी वेजिटेबल साइड में सर्व करोगे तो बॉइल्ड वेजिटेबल, उसमें अगर ये सॉस बना के आप लोग सर्व करोगे, आप लोगों के घर वाले या कोई भी गेस्ट बहुत ज़्यादा इम्प्रेस हो जाएगा आप लोगों से because इतना यमी बनता है ये और कितना सिंपल है बनाने में। आप लोग देख सकते हो। बस अभी 1 मिनट तक और इसको फ्राई करेंगे। बस हमारा सॉस रेडी है। मैंने थोड़ा सा ब्लैक Pepper ऊपर से स्प्रिंकल कर दिया है इसको एनहांस करने के लिए। आप लोग अगर आप लोगों के पास है तो आप लोग चिलीज़ का भी यूज़ कर सकते हो, मैंने नहीं किया है, बहुत सिंपल रखा है।
अभी आप लोग देख सकते हो मैं कैसे ओकरा के ऊपर उस सॉस को गार्निश कर रही हूँ। अगर आप लोगों को मेरी रेसिपी अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिएगा एंड बेल बटन को ज़रूर दबा दीजिएगा और कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा आप लोगों को मेरा रेसिपी आप लोगों को कैसा लग रहा है। Thank you so much. वैसे बहुत अच्छा खुशबू आ रहा है अभी। और अभी मैं आपको कट करके दिखाती हूँ अंदर कैसा है ये। आप लोग देख सकते हो कितना ज़्यादा क्रिस्पी है, अंदर बहुत ज़्यादा सॉफ्ट है। ऐसा लगता है कि रेस्टोरेंट से मंगवाया है। थोड़ा सॉस लेंगे और आप लोग इस रेसिपी को किसी भी बॉयल वेजिटेबल्स के साथ, ब्रोकली किसी भी के साथ भी एंजॉय कर सकते हो। बस इतना ही आज के लिए। Until then, thank you and please like, share and subscribe to my channel. Bye bye.